हेलो एवरीवन, तो इस वीडियो में मैं marketing management chapter start करना चाहता हूं, बट रादर देन कि हम पहले chapter में कूद जाएं, हम chapter में ही फटाफट definition और सब कुछ फेंकना चालू कर दें, मैं इस वीडियो में इस chapter का Structure बताना चाहता हूं। बेसिकली ये chapter जैसे आपको ऑलरेडी पता ही है कि आपके बुक के सबसे लेंथी चैप्टर्स में आता है। और मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, डायरेक्टिंग, ऑर्गेनाइजिंग और marketing, ये तीन chapter ऐसे chapter हैं जो किसी भी बुक में प्रॉपर स्ट्रक्चर्ड वे में नहीं है। हर बुक में मैंने जितनी भी पढ़ी है अभी तक, सब में chapter फैले हुए हैं। मतलब एक टॉपिक किसी कोने में, दूसरा टॉपिक उसी टॉपिक से रिलेटेड किसी कोने में, कोई chapter के स्टार्ट में, कोई chapter के एंड में है। तो ताकि आपको ये chapter लेंथी ना लगे, आपको ये chapter कॉम्प्लिकेटेड ना लगे, इस chapter की आप टिपिकलिटीज में ना घूम जाओ, मैं रादर देन कि chapter में कूदने से पहले यहाँ पे आपको chapter बता देता हूँ कि कैसे ऑर्गेनाइज्ड है और कैसे ये आपको chapter पढ़ना है और कैसे आपको याद करना है। ऑल्दो ये वीडियो आपको शायद अभी वेस्ट ऑफ टाइम लगे, बट स्टिल मैं आपको प्रेफर करूँगा कि आप ये वीडियो पूरी देखो ताकि आपको chapter समझने में और याद करने में फ्यूचर में आसानी हो। तो देखो, इस chapter में हम सबसे पहले पढ़ेंगे हमारे marketing management की definition, और इसी वे में मैं वीडियोस बनाऊंगा। सबसे पहले मैं बताऊंगा, और आपकी बुक में भी है, सबसे पहले है marketing management की definition, फिर हम पढ़ेंगे marketing management के features, फिर हम पढ़ेंगे marketing management, marketing management या फिर Marketing Vs Selling. इसमें हम कंफ्यूजन दूर करेंगे कि कई लोगों को लगता है marketing Selling होती है, जो कि नहीं होती है, सेलिंग marketing का पार्ट है। तो इसमें हम Marketing Vs Selling पढ़ेंगे। फिर हम पढ़ेंगे functions of marketing management, functions of marketing management, हम marketing management में क्या-क्या करते हैं, और फिर हम पढ़ेंगे philosophies of marketing management, philosophies, philosophies of marketing, मतलब कुछ फिलोसफीज हैं जो ओवर टाइम एमर्ज हुई हैं marketing को लेके, कैसे marketing करनी चाहिए। अभी इनमें से आपको ऑब्वियसली बात है कुछ समझ नहीं आएगा, ये सब मैं आगे की फ्यूचर वीडियोस में बताऊंगा। ये पांच चीजें होने के बाद हमारा मेन chapter स्टार्ट होगा, हम्म, जो कि है four P's of marketing या फिर टूल्स ऑफ marketing. इसमें बेसिकली हम चार चीजें पढ़ेंगे जिन्हें हम कहते हैं four P's, और इसी को हम पूरे chapter में पढ़ेंगे। पहला हमारा पी है product, फिर आता है हमारा price, फिर आता है हमारा promotion, promotion और फिर आता है हमारा place. ये मैंने कोई स्पेसिफिक ऑर्डर में नहीं बताया, आपकी बुक में कोई पहले हो सकता है, कोई बाद में हो सकता है। बेसिकली बात ये है, हम ये चारों पढ़ेंगे और इन चारों को ही हमें स्टडी करना है। अ, मैं यहाँ पे थोड़ा, हाँ, तो हमारे पास ये चारों हैं। product में हम बेसिकली तीन चीज़ें पढ़ेंगे, मैं यहाँ पे और आगे मेंशन कर देता हूँ। product में हम ची-, तीन चीज़ें पढ़ेंगे, ब्रांडिंग, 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 लेबलिंग, मेरी जैसे कि आपको पता है राइटिंग बहुत अच्छी नहीं है, ब्रांडिंग, लेबलिंग और पैकेजिंग। product में हम ये डिसीजन पढ़ेंगे कि हम ब्रांडिंग, लेबलिंग और पैकेजिंग कैसे करेंगे product की। अगर आपको नहीं पता तो हम ऑब्वियसली बात है अगली वीडियोस में करेंगे। price में हम पढ़ेंगे कि कैसे price डिसाइड होगा हमारे product का, क्या price हम रखेंगे अपने product का। promotion में हम पढ़ेंगे कि हमारे पास अलग-अलग टूल्स जो हैं अपने product को मार्केट में प्रमोट करने के लिए, मतलब अपने कस्टमर्स की रीच बढ़ाने, अपने कस्टमर्स का बेस बढ़ाने के लिए, अपनी सेल्स को ज़्यादा बढ़ाने के लिए, एक्सेलरेट करने के लिए। इसमें हम sales, personal selling, advertisement, public relation और हमारे कॉम्बोज वगैरह जो भी होते हैं उन सब के बारे में पढ़ेंगे। और place में हम पढ़ेंगे कि कैसे हम अपना product अपने कस्टमर तक पहुंचाएंगे। हम one level, zero level, two level या थ्री लेवल कौन सा चैनल हमारे पास अवेलेबल है और हम उनमें से कौन सा चूज करेंगे। तो हम ये अभी आपको मेरे को पता है कुछ समझ नहीं आया होगा, बट हम ये चारों चीज़ें पढ़ेंगे काफ़ी ज़्यादा ब्रीफली और हमारा यही chapter एंड हो जाएगा। तो इस chapter में कुछ नहीं है, बस दिमाग में रखो कि पहले हम ये पांचों चीज़ें पढ़ेंगे जो मैंने नीचे लिखी हैं, definition, features, marketing management versus selling, function, philosophies, और फिर हम ये चार पीस पढ़ेंगे और इन चारों पीस के जो सब पॉइंट्स हैं उनको डिटेल्स में पढ़ेंगे। तो यही Structure है marketing management का। अगली वीडियोस में हम आगे कवर करेंगे। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वीडियोस का जो आने वाली हैं और जो अपलोड हो चुकी हैं। तो बाय।